नमस्कार, मैं अमरजीत कुमार, स्वागत है आप सभी को Gyan for exam YouTube channel पे। जैसा कि आपको पता है कि हम सब ने एक सीरीज शुरू किया था आ, साइंस को लेकर के विज्ञान यानी कि जीव विज्ञान से हमने एक सीरीज शुरू किया था जिसमें कि हम लोगों ने जाने थे कि कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट जो हमारे एग्जाम में, जैसे आपका Bpsc है, daroga है, एनटीपीसी है, Group d है, एसएससी है, बैंक है, जहां पर जो प्रश्न पूछे जाते हैं उससे संबंधित हम लोगों ने करना शुरू किया था। इसी सीरीज को आगे बढ़ाते हुए आज हमारा ये रहेगा तीसरा वीडियो Biology का, जिसमें आज हम जानेंगे blood से संबंधित सभी महत्वपूर्ण तथ्य को। इससे पहले के दो पार्ट और ऑलरेडी आप लोग को दे दिए गए हैं, आप अगर नहीं देखे हैं तो इससे पहले के वीडियो देखेंगे तभी आपके आगे के वीडियो समझ में आएंगे और आगे के जो टॉपिक्स होंगे वो समझ में आएंगे, क्योंकि हमने जो सीक्वेंस शुरू किया है वो कहीं ना कहीं एक दूसरे पार्ट से रिलेटेड रहेंगे। जैसा कि अभी ये जो सीरीज चल रहा था उसके अंतर्गत हम लोगों ने circulatory_system शुरू किया था और उस circulatory_system के पहले पार्ट में हम लोगों ने जो कुछ मुख्य बातें थे वो हमने जाना था। आज circulatory_system के ही पार्ट में दूसरा होगा हमारा blood यानी कि रुधिर, जिसे हम रक्त के नाम से भी जानते हैं। अब बात आता है रक्त, तो रक्त आखिर हम कहते किसको हैं? आपको कभी इस भविष्य में या पीछे कभी ऐसा भविष्य में ऐसा ना हो, पर पास्ट में आपने कभी देखा होगा आपके हाथ पांव कट गए होंगे, कहीं पर चोट लग गए हों, तो आप देखते होंगे एक लाल वर्णक की कहीं ना कहीं उस जगह से एक द्रव्य के रूप में जो निकलता है वो द्रव्य ही आखिर क्या होता है, हमारा खून यानी कि रक्त यानी blood यानी रुधिर होता है। तो उसी रुधिर को ही हम क्या कहते हैं, उसके बारे में हम यहाँ पर चर्चा करेंगे। अब बात आता है रुधिर, तो रुधिर करता क्या है और रुधिर होता क्या है। तो रुधिर से अगर चर्चा करें, हम यहाँ पर जो बात लैंग्वेज फॉर्म में बोलेंगे वो आपको क्या करना होगा कि अपने नोट्स में इसे लिखते चलेंगे, क्योंकि हर एक बात लैंग्वेज फॉर्म में यहाँ पर हम छोटे-छोटे पॉइंट में लिखेंगे। आप अपना सेल्फ नोट्स ज़रूर तैयार करते चलेंगे, जो कि आपका खुद का नोट्स भी तैयार हो जाएगा और साथ ही साथ आपको वो समझ में जब ज़रूरत के हिसाब से आप पढ़ेंगे तो उस समय समझ में आएगा। रुधिर की बात करें तो रुधिर जो होता है ये करता क्या है कि हमारे शरीर को एक दूसरे अंग से, एक दूसरे अंग से जोड़ने का काम करता है।
क्या करता है? जोड़ने का काम करता है। कुछ पॉइंट हमने यहाँ पर पहले से लिख करके रखा है ताकि लिखने के जो समय होते हैं वो बचे। छोटे-छोटे पॉइंट को हमने लिख के रखा है ताकि आपका जो ये छोटे-छोटे पॉइंट आप जानते भी हैं, इसलिए समय ज़्यादा ना हो, इसके लिए हमने यहाँ पर कुछ पॉइंट लिख के रखा है। जब हमारा रक्त है ये एक दूसरे से अंग को जोड़ता है, तब आप जानते हैं कि जब भी कोई चीज़ अगर एक वस्तु को दूसरे वस्तु से या एक अंग अगर दूसरे अंग से जब जोड़ने का काम करता है तो उसे हम कहते हैं संयोजन करना। यानी कि संयोजन करना यानी कि कनेक्ट करना, और कनेक्ट करना यानी कि जो blood जो हमारा होता है वह एक प्रकार का क्या होता है, एक ऊतक होता है। और कैसी ऊतक, तो संयोजी ऊतक के नाम से जाना जाता है, जिसे हम कनेक्टिव टिश्यू के नाम से जानते हैं। और ये कनेक्शन आप अच्छे खासे समझते होंगे। आ, जब भी आपका मोबाइल का नेट ख़राब हो जाए, नेट ख़त्म हो जाए, तब आप दूसरे वाले से कहते हैं क्या यार थोड़ा वाईफाई चालू करना। हाँ, तो ये जो वाईफाई कनेक्ट करना या वाईफाई चालू करना, ये हमारा क्या है, एक प्रकार का कनेक्शन का काम करता है। वही कनेक्शन यहाँ पर हमारा कौन करता है, blood यानी कि रक्त करता है। तो अब बात आई है रक्त का, तो रक्त के बारे में हम कुछ छोटे-छोटे बात जान ले, उसके बाद हम इसके भाग के बारे में जानेंगे। तो हमने जाना कि blood जो होता है कैसा होता है, संयोजी ऊतक होता है, यानी कि जोड़ने का काम करेगा, है ना। इसका पीएच मान, रक्त जो होता है इसका पीएच मान भी होगा। पीएच मान पहले हम जान ले, पीएच का पूरा नाम होता है power of hydrogenation. Power of hydrogenation के नाम से जाना जाता है। और पीएच वैल्यू के बारे में हमने पिछले क्लास में बताया था कि इसकी खोज जो है पीएच स्केल का, ये किसने किया था, सोरेनसन ने किया था। किसने किया था, सोरेनसन ने इसके खोज किया था। उसके बाद हम बात करें इसके पीएच मान का, तो ये पीएच मान जो होता है 7.4 होता है। पीएच स्केल आपने देखा होगा, आप जब पीएच स्केल को देखते हैं तो पीएच स्केल पर कुछ इस प्रकार से स्केल बनाए रहते हैं, जहां पर जीरो से लेकर के सात और सात से लेकर के चौदह तक के भाग होते हैं। इसे हम पीएच स्केल के नाम से जानते हैं। जब जीरो से सात के बीच के जो कोई भी तत्व होंगे, पदार्थ होंगे, उसे हम अम्ल के रूप में रखते हैं, और जो सात होता है इसे हम उदासीन कहते हैं यानी न्यूट्रल कहते हैं, और जो सात से चौदह के बीच होगा उसे हम क्षार के नाम से जानते हैं। तब आप हमें देख के बताएंगे कि यहाँ पर जो पीएच वैल्यू है 7.4 है, यानी कि ये किसके अंतर्गत आएगा, अम्ल, क्षार या उदासीन। तब आप कह सकते हैं कि पीएच स्केल पर सात से अधिक के मान हैं, यानी कि blood जो है कैसा है, क्षारीय है। मगर क्षारीय है ये तो हम समझ रहे हैं, पर क्षारीय के साथ साथ ये भी ध्यान रखेंगे, हमारे कभी-कभी एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है कि ये कैसा क्षार है, दुर्बल क्षार, प्रबल क्षार, अल्प क्षार या अधिकतम क्षार। तो ध्यान रखेंगे जो क्षारीय रूप है ये हमारा अल्प क्षारीय होता है। कैसा होता है? अल्प क्षारीय होता है। उम्मीद करेंगे आपको राइटिंग दिखाई दे रहा होगा जो हम लिख रहे हैं। हाँ, आपको सही सलामत दिख रहा है, फिर भी आप जो हम बोल रहे हैं उस शब्द को भी पकड़ करके आप अपने नोट्स में लिख सकते हैं। जगह कम होने के कारण छोटा-छोटा लिखना पड़ रहा। अब देखिए, हम बात कर रहे थे पीएच स्केल का, ये कैसा होता है? अल्प क्षारीय होता है। अल्प क्षारीय के कारण ही इसमें क्या होता है, इसे हम एल्केलाइन भी कहते हैं। क्या कहेंगे? एल्केलाइन भी इसे, एल्कालाइन भी इसे कहा जाता है। तो ये तीन पॉइंट पीएच स्केल से संबंधित हुआ। कैसा? तो अल्प क्षारीय होगा, एल्केलाइन के नाम से भी इसे जाना जाता है। एल्केलाइन, एल्केलाइन क्यों कहा जाता है? तो एल्केलाइन इस कारण से कहा जाता है क्योंकि इसमें जल की मात्रा घुली होती है। क्या होता है? जल की मात्रा, जल की मात्रा घुली होती है। क्यों घुला रहेगा? क्योंकि जो जल होता है, यानी कि जो हमारा blood है, blood कैसा होता है? द्रव्य रूप में होता है, लिक्विड फॉर्म में होता है, तो उसमें जल होना ही होना है। तो ये था हमारा जल की मात्रा घुली रहती है। अब इसके हम वेट की बात कर लें, इसका वेट की बात कर लें, यानी कि अब जैसे कि ये अभी लिक्विड है और हमारे शरीर में है, तो क्या इसका कुछ वजन होगा? हमारे शरीर में इसका कुछ वजन तो होना चाहिए ना। तो ये जो इसका द्रव्य है, द्रव्य कहने का मतलब द्रव्य का अपना वजन नहीं होता, मगर वो जिस बर्तन में जाएगा, जिस जगह पे जाएगा, उसके अनुसार उसका वजन होता है, एक निश्चित भार होता है। तो इसकी जो भार होता है ये हमारे शरीर के, शरीर का सात प्रतिशत होता है। हमारे शरीर के वजन का सात प्रतिशत blood यानी कि रक्त होता है। सपोज that कहने का मतलब ये है कि अगर हमारा शरीर मान लिया जाए कि साठ केजी का, हमारा शरीर जो है साठ केजी का है, तो इस साठ केजी का सात प्रतिशत आप कह सकते हैं कितना, तो फोर पॉइंट टू है ना। सात छक्का बयालीस बटा दस जब आप करते हैं तो फोर पॉइंट टू जो लीटर के रूप में ये आता है, blood जो होता है वो लिक्विड लीटर में मापते हैं, तो ये कितना होगा, फोर पॉइंट टू लीटर आपके शरीर में क्या है, blood है। तो इस प्रकार से शरीर के वजन का कितना, तो सात प्रतिशत होता है हमारा वेट। अब आते हैं इसका वॉल्यूम, कुछ इसका आयतन भी होगा।
भार अलग होता है और आयतन अलग होता है, आप लोग साइंस में पढ़े होंगे, फिजिक्स में। तो वॉल्यूम ऑफ blood की अगर बात किया जाए, आराम आराम से हम लोग पूरे पॉइंट को समझेंगे जो हमारे एग्जाम में पूछे जाते हैं, उसको आप पेशेंस के साथ यहाँ बने रहें, आपको वो सारी छोटी छोटी बात बता दी जाएगी जो हमारे एग्जाम में पूछे जाते हैं। और हम वहीं पर गलत करते हैं जो छोटे छोटे बात होते हैं उसी में गलत करते हैं, तो ध्यान रखेंगे। वॉल्यूम ऑफ blood यानी कि जो आयतन होता है blood का, यानी कि रक्त का, रक्त का जो आयतन होता है वो लगभग पाँच से छः लीटर नॉर्मल किसी भी व्यक्ति में होता है। जैसा अभी आपने देखा था साठ केजी जो हमने लिया था तो उसमें लगभग फोर पॉइंट टू कुछ आ रहा था, तो उसी हिसाब से लगभग हर एक व्यक्ति के शरीर में कितना blood होता है तो पाँच से सात लीटर तक blood हमारे शरीर में मौजूद रहता है। तो ये हमारा बेसिक हो गया। अब हम बात करते हैं जो हमारा blood है, blood के अंतर्गत, blood के अंतर्गत इस चीज को आप नोट कर लेंगे एक जगह साइड में, दो भाग पाए जाते हैं। blood जो होता है ये दे, दो मुख्य जो इसके अंतर्गत होते हैं उससे बने होते हैं। पहला जो होता है उसे हम प्लाज्मा के नाम से जानते हैं और दूसरा जो होगा वो क्या होगा, कर्णिका या कोशिका, जिसे हम कॉर्पोसल्स के नाम से जानते हैं। किस नाम से जानेंगे? कॉर्पोसल्स के नाम से जानते हैं। आप अगर कभी एक फ्लस्क लीजिए या जो परख नली होता है उस परख नली को लें, उस परख नली में जब आप blood को डालेंगे तो blood में देखेंगे कि blood का एक भाग जो होता है वो नीचे सॉलिड रूप में और जबकि कुछ भाग लिक्विड रूप में फैले रहते हैं। तो इन्हीं में जो एक होता है, एक का नाम होता है प्लाज्मा, जिसे हम कहते हैं। एक को जो लिक्विड फॉर्म में है उसे हम प्लाज्मा कहते हैं और जो ठोस फॉर्म में होता है उसे हम क्या कहते हैं, कर्णिका या कॉर्पोसल्स के नाम से जानते हैं। क्लियर? तो अब देखिए हमने बताया कि प्लाज्मा जो है वो द्रव्य रूप में होता है, यानी कि हम यहाँ पर देख सकते हैं कि जो प्लाज्मा है वो क्या है, एक द्रव्य रूप होता है जो पूरे रक्त का, यहाँ पर ध्यान देंगे, रक्त का जो होता है पचपन प्रतिशत वो प्लाज्मा होता है। हम एक एक करके जानेंगे। एक पहले हम प्लाज्मा जान लेते हैं, प्लाज्मा के कार्य जान लेंगे, प्लाज्मा के कमी या अधिकता से होने वाले रोग को जान लेंगे। उसके बाद हम यहाँ पर आएंगे, ये जो होगा प्लाज्मा से कहीं अधिक महत्वपूर्ण ये होता है, इसके बारे में हम बेहतरीन ढंग से जानेंगे।
वीडियो पसंद आए तो एक बार वीडियो को लाइक कर देंगे, शेयर कर देंगे, अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और कमेंट में अपना राय सुझाव जरूर देंगे। साथ ही साथ आप हमारे साथ डेली गूगल मीट के माध्यम से ऑनलाइन क्लास जो क्यूज कराई जा रहा है उसमें आप ज्वाइन कर सकते हैं। Seven six five four nine five double seven one nine एक छोटी सी मात्रा अमाउंट लगता है जिसमें आपको पचास रुपये पर महीने के हिसाब से ढाई सौ रुपये पाँच महीने की पेमेंट एक साथ करनी होती है। तो आप हमसे ज़रूर संपर्क कर सकते हैं। खास करके उन लोगों के लिए बेहतरीन क्यूज रहेगा जिनका bihar daroga मेंस का एग्जाम होने वाला है, N T P C group D Bpsc का एग्जाम होने वाला है। आइए हम बात कर रहे थे प्लाज्मा का। प्लाज्मा जो है ये लिक्विड फॉर्म में होता है, हमारे blood का पचपन प्रतिशत होता है। प्लाज्मा का एक अपना रंग भी होता है, जैसे कर्णिका का एक रंग होता है उसी प्रकार से प्लाज्मा का भी एक रंग होता है और प्लाज्मा का रंग जो होता है ये पीला होता है। क्या होता है? पीला होता है। प्लाज्मा के अंतर्गत कुछ और भी चीज़ें पाई जाएगी, उसको हम बोलते हैं कंपोनेंट। प्लाज्मा के अंतर्गत पाए जाने वाले कंपोनेंट यानी कि मुख्य घटक के रूप में जो पाया जाता है वह होता है मुख्य रूप से पानी। पानी जो होता है ये प्लाज्मा के अंतर्गत, ध्यान देंगे, प्लाज्मा का प्लाज्मा का लगभग 90 से बानवे प्रतिशत तक आपको क्या मिलेगा? पानी। रक्त का 55 प्रतिशत होता है प्लाज्मा और प्लाज्मा का जो 90 से बानवे प्रतिशत है वह होता है पानी। ये ध्यान में रखेंगे। इसी के अंतर्गत जो होते हैं कुछ प्रोटीन पाए जाते हैं, वो प्रोटीन जो होता है वो चार प्रकार के होंगे। कुछ प्रोटीन होते हैं, कुछ मिनरल्स होते हैं, तो उनमें जो प्रोटीन पाया जाता है चार प्रकार के पाए जाएंगे और कुल सात प्रतिशत प्रोटीन पाए जाते हैं। तो आप देख सकते हैं नब्बे के रेशियो से अगर लिया जाए तो नब्बे और सात संतानवे, बाकी के जो तीन प्रतिशत होता है उसमें कुछ खनिज लवंश भी पाए जाते हैं, जिसके अंतर्गत पोटेशियम, सोडियम, अन्य सभी तत्व मौजूद होते हैं। खनिज जो पाए जाएंगे यहाँ पर लिख देते हैं हम, खनिज जो रहेगा वो कितना, लगभग आपका जो सोडियम और पोटेशियम ये सभी मौजूद होते हैं, ठीक है। और ये लगभग कितना, तीन प्रतिशत तक मौजूद रहेंगे, दो से तीन प्रतिशत तक मौजूद रहते हैं। अब यहाँ पर देखिए हमने एक चीज़ जाना कि जो प्लाज्मा का जो है मुख्य घटक पानी है, प्लाज्मा का मुख्य घटक पानी है। आपको सारा कुछ क्लियर दिखाई दे रहा होगा, उम्मीद करते हैं। मैं एक बार देख लेता हूँ कैमरा में सारा कुछ आपको दिखाई दे रहा है। प्रश्न आपको पॉइंट बाय पॉइंट छोटे छोटे लिखे हैं, मगर आपको सही से दिखाई दे रहा है। उम्मीद करेंगे आप अच्छे से लिख पा रहे होंगे, है ना।
अब देखिए, हम बात कर रहे थे कि इसमें जो होता है एक आ, चार प्रकार के प्रोटीन होते हैं। वो चार प्रकार के प्रोटीन कौन-कौन हैं? तो एक होता है एल्ब्यूमिन, जिसे हम यहाँ पर लिख रहे हैं हिंदी में एल्बुमिन। दूसरा होता है ग्लोबिन, प्रोटीन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखेंगे। दूसरा होता है ग्लोबिन। तीसरा होता है फाइब्रिनोजेन, फाइब्रिनोजेन, और चौथा होता है प्रो प्रोथ्रोम्बिन, प्रोथ्रोम्बिन। चौथा जो प्रोटीन होता है ये प्रोथ्रोम्बिन होता है। ये प्रोथ्रोम्बिन आखिर करता क्या है? मन में आपके सवाल आया होगा कि प्रोथ्रोम्बिन करेगा क्या। तो जो प्रोथ्रोम्बिन होता है ये मुख्य रूप से blood को, blood को क्या करेगा, जमाने में सहायक होता है। रक्त को जमाने में सहायक होता है। रक्त को जला जमाने में या क्लोटिंग करने में ये एल्बुमिन, ग्लोबिन, फाइब्रिनोजेन और प्रोथ्रोम्बिन जो कि चार प्रकार के प्रोटीन प्लाज्मा में पाए जाते हैं, उसको जमाने में सहायक होता है। हमने जान लिया इसके प्रोटीन। अब हमको जानना है कि इसके अंत काम क्या होते हैं, इससे संबंधित कुछ रोग क्या होते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण है। आप उम्मीद के साथ बने रहेंगे हमारे साथ, आपको सारी बातें एक एक करके क्लियर कराए जाएंगे। जैसे कि कभी-कभी आपको एक प्रश्न पूछा जाता है कि नसों में रक्त का थक्का क्यों नहीं बनता है। जैसे कि आ, ये हमारा नस है, आप अपने अपने नस को देख सकते हैं। यहाँ पर आपको ग्रीन कलर के दिखाई देंगे। तो ये जो वेसल्स होते हैं, नस होते हैं, नस में कभी भी blood क्यों नहीं जमता? मन में सवाल एक होनी चाहिए कि नस के अंतर्गत क्यों blood जो है हमेशा सर्कुलेट होते रहता है, और जब कहीं पर हमारे जो स्किन होते हैं या जो नस होते हैं वो जब कट जाते हैं और blood जब बाहर आना शुरू होता है तब उसको कुछ समय बाद वो क्यों जम जाता है। तो जो वेसल्स होते हैं, हमारा जो नस होता है, नस के अंतर्गत एक एंटी क्लोटिंग एजेंट पाया जाता है। रक्त के अंतर्गत जो नस होता है, आप यहाँ पर लिख लेंगे प्रश्न के तौर पर कि नसों में रक्त जो एंटी क्लोटिंग, एंटी क्लोटिंग एक रंजक पाया जाता है, एंटी क्लोटिंग रंजक जिसे हम हिपैरिन कहते हैं। क्या कहेंगे? हिपैरिन कहते हैं। हिपैरिन के कारण जो होता है रक्त हमारे शरीर में नहीं जमता है, नसों में हमारे शरीर में रक्त जो है वो नहीं जमता है। किसके कारण? तो हिपैरिन के कारण। नसों में रक्त को थक्का बनने में रोकने में जो सहायक होता है ये हिपैरिन नाम का जो रंजक होता है, पिगमेंट होता है, ये सहायक होता है। अब एक सवाल ये भी होना चाहिए कि हिपैरिन बनेगा कहाँ? हिपैरिन है हमारे शरीर में है तो ये कहीं ना कहीं बनेगा या किसी न किसी प्रकार बनेगा। तो हिपैरिन का जो निर्माण होता है उस हिपैरिन का निर्माण कहाँ होता है? तो यह लीवर में बनेगा। इसका निर्माण लीवर में होता है। निर्माण कहाँ होगा? लीवर में इसका निर्माण होता है। ये बात को ध्यान में रखेंगे। अब आते हैं हिपैरिन, इसके मुख्य हो गया। एक आपने एक विटामिन पढ़ा होगा, विटामिन का नाम आप बता सकते हैं जो रक्त को थमने में जमाने में सहायक होता है। जब बाहर रक्त आता है उसको जमाने में कौन सहायक होता है? तो उसको जमाने में जो सहायक विटामिन होता है उस विटामिन का नाम क्या है? आप यहाँ पर प्रश्न के तौर पर लिख लेंगे, रक्त को थक्का कौन से विटामिन बनाएगा? थक्का बनाने वाले विटामिन, आंसर करेंगे विटामिन कौन सी होती है? तो वह विटामिन होता है के। विटामिन कौन सी? के, है ना। के को हम फिलोक्विनोन के भी नाम से जानते हैं, इसका नाम होता है के को हम फिलोक्विनोन के नाम से जानते हैं। तो रक्त को थक्का बनाने वाले विटामिन के, जबकि नसों में रक्त को जमने से रोकने के लिए, एंटी क्लोटिंग का मतलब होता है जमने से रोकना, कौन रोकता है? तो हिपैरिन नाम की जो होती है रंजक वो, या इसे हम कहें तो हिपैरिन नाम का जो एजेंट होता है उसके कारण होता है, है ना। और ध्यान देंगे रक्त को जो है वो जमने में एक चीज और कौन रोकता है, तो वो अंग कौन सा है? कभी अगर अंग पूछ दे तो वो अंग भी जो है वो लीवर ही होगा। वो अंग कौन सी होगी? लीवर होगा, राइट। तो ये हमने जाना प्लाज्मा। अब हम जानते हैं प्लाज्मा के काम। प्लाज्मा के काम क्या होता है, तो जल्दी जल्दी आप लिखेंगे इसको। प्लाज्मा का पहला जो काम होता है वो रक्त को पूरे शरीर में पहुंचाने में सहायक होता है। किसमें होगा? जो पूरी बॉडी में प्लाज्मा को पहुंचाने में यानी कि फ्लो करने में सहायक होगा। यहाँ पर लिखेंगे प्लाज्मा को पूरे शरीर में ले जाने का काम यानी कि फ्लो करने का काम करता है। क्या करेगा? फ्लो करने का काम होता है, जो कि इसका मुख्य कार्य, इसका मुख्य काम जो है ये यही है। इसका मुख्य काम प्लाज्मा को पूरे शरीर में फ्लो कराना इसका काम है। दूसरा काम क्या है कि रक्त को थक्का होने से, रक्त को थक्का होने से, यानी कि आ, आ, इसको ऐसा कर सकते हैं, रक्त को थक्का जमाने में सहायक होता है, रक्त को थक्का जमाने में सहायक होता है। अगला पॉइंट जो लिखेंगे, तीसरा पॉइंट बड़ा ही महत्वपूर्ण है कि रक्त के जो पीएच मान होते हैं, रक्त के पीएच मान को निर्धारित करता है। क्या करेगा? रक्त के पीएच मान को निर्धारित या नियंत्रित करने का काम करेगा। क्या करेगा? पीएच मान को नियंत्रित करने का काम करता है। ये तीन चीज आप ध्यान रखेंगे। एक और अगर आप इसके साथ लिख सकते हैं तो ये जो हमारे शरीर का जो टेम्परेचर होता है यानी कि ताप, ताप का भी नियंत्रण करता है, शरीर के ताप का नियंत्रण करेगा, शरीर के ताप का नियंत्रण करता है, राइट। तो ये हमारा चार पॉइंट इसके मुख्य काम होते। तो इस प्रकार से क्या अब आपको लगा कि जो प्लाज्मा है वो समाप्त हो गया? प्लाज्मा ये इतने से भाग में आपका प्लाज्मा का जो मुख्य बात था वो समाप्त हो गया। पर एक पॉइंट और ध्यान रखेंगे, प्लाज्मा भी समाप्त नहीं हुआ, पर हमारे एग्जाम ओरिएंटेड जो प्रश्न थे वो लगभग यहाँ पर समाप्त हो गए हैं। अब यहाँ पर ध्यान देंगे कि एक प्रश्न जो होता है कि प्लाज्मा का रंग जो पीला होता है वो किसके कारण होता है? प्लाज्मा का रंग पीला किसके कारण होता है, ये प्रश्न हमसे पूछा जाता है। तो एक लवक होता है, वो लवक का नाम क्या है? प्लाज्मा का रंग पीला। यहाँ पर प्रश्न के तौर पर लिख रहे हैं, प्रश्न के तौर पर लिखेंगे कि प्लाज्मा का रंग, उम्मीद करेंगे नीचे दिख रहा होगा, एक मिनट देख लेते हैं। हाँ बिल्कुल आपको दिख रहा है। प्लाज्मा का रंग पीला किस लवक के कारण, किस लवक के कारण होता है? तो बिलीरुबिन, बिलीरुबिन नाम का एक लवक होता है, यानी कि वर्णक होता है। बिलीरुबिन नाम का एक वर्णक होता है जिसके कारण इसका रंग पीला होता है। और ये कहाँ बनता है? बिलीरुबिन कहाँ बनेगा? ऊपर में लिख रहे हैं, बिलीरुबिन बनता है लीवर में। यानी कि इसके जितने भी अंग हैं वो सभी इसका जो काम है वो लीवर से ही संपादित होगा, है ना। और कौन सा अंग है जिसके कारण इसका रंग पीला होता है? अंग की अगर बात करेगा किस अंग के कारण इसका रंग पीला होता है, तो यहाँ पर भी हम कहेंगे लीवर के कारण होता है। अब जाकर के हमारा जो प्लाज्मा जो था ये समाप्त होता है। पर प्लाज्मा का काम समाप्त हुआ, प्लाज्मा का जो रंग है वो समाप्त हुआ। क्या प्लाज्मा के कमी या अधिकता से कोई रोग होता है? जी, हम कहेंगे कि प्लाज्मा के कमी या अधिकता से रोग होते हैं, तो उस रोग को भी जान लेते हैं। इसके बाद हमारा प्लाज्मा जो है ये पूर्णतः समाप्त हो जाएंगे। तो आइए जानते हैं इससे होने वाले रोग क्या होता है। तो आपने एक बीमारी नाम सुना होगा, कौन सा? पीलिया। पीलिया नाम की बीमारी आपने सुना होगा, जिसे जॉन्डिस भी कहते हैं। क्या कहते हैं? जॉन्डिस कहते हैं। जॉन्डिस आखिर होता क्या? आपने देखा होगा किसी भी व्यक्ति का अगर जो शरीर कमजोर पड़ता है तो खास करके ये बीमारी होता है पीलिया। उसमें क्या होता है, शरीर जो उस व्यक्ति के होते पूरी की पूरी पीला दिखाई देता है। खास करके चेहरा, आँख का जो उजला वाला सफ़ेद भाग होता है वो सभी पीला दिखाई देने लगता है। तब हम कहते हैं कि इसको कौन सी बीमारी है, पीलिया बीमारी है। क्यों पीला दिखाई देता है? क्योंकि प्लाज्मा का रंग जो है वो पीला होता है। और यहाँ पर कहने का मतलब ये है कि प्लाज्मा की मात्रा जो है ये लगभग लीवर को प्रभावित कर दिया है, और लीवर को प्रभावित करने के कारण प्लाज्मा जो है अब यहाँ पर पूर्णतः दिखाई देने की कगार पर आ जाता है। और पीलिया रोग में आखिर होता क्या है? तो हमने जाना कि जो एक वर्णक है पीला रंग, वो बिलीरुबिन होता है। तो बिलीरुबिन जो है, जॉन्डिस जो है, जॉन्डिस नाम की वायरस से, जॉन्डिस वायरस से ये होता है, है ना। इसमें क्या होता है कि बिलीरुबिन जो है, बिलीरुबिन, बिलीरुबिन क्या कर रहा था, पीला रंग प्रदान कर रहा था। बिलीरुबिन की मात्रा की मात्रा लीवर में, लीवर में क्या होगा, बढ़ जाता है। बिलीरुबिन की मात्रा लीवर में बढ़ जाने के कारण शरीर में पीलिया नाम की रोग होता है। और ये किस वायरस के कारण होता है, तो जॉन्डिस वायरस के कारण ही होता है, और इसे ही हम जॉन्डिस बीमारी भी कहते हैं। तो ये था हमारा पूर्ण प्लाज्मा, राइट। अब हमको जो जानना है वो जानना है सेल। सेल जो एक पॉइंट है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा, और सेल के अंतर्गत जो हम पढ़ेंगे आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट्स।
राइट। तो इसको जो है हम जानने के लिए जैसे ही हमने blood जाना, पहले इसको एक बार और जान लेते हैं हम प्लाज्मा को, उसके बाद बढ़ेंगे सेल यानी कि कॉर्पोसल्स की ओर। तो जैसा देखें हमने बात किया कि जो रक्त होता है, रक्त एक प्रकार के संयोजी ऊतक होते हैं जो एक अंग को दूसरे अंग से जोड़ने का काम करता है। प्लाज्मा जो है वो रक्त के अंतर्गत जो रक्त के दो भाग होते हैं, प्लाज्मा और कोशिका यानी कि कर्णिका, उसके एक भाग के रूप में प्लाज्मा होता है। प्लाज्मा जो कि 55% तक होता है और लिक्विड फॉर्म में होता है, जिसका रंग पीला बिलीरुबिन नामक वर्णक के कारण होता है। इसका जो मुख्य घटक होता है प्लाज्मा के अंतर्गत, उस मुख्य घटक को हम पानी के रूप में मानते हैं, जो प्लाज्मा का 90 से 92% तक होता है। और प्लाज्मा के अंतर्गत चार प्रकार के प्रोटीन पाए जाते हैं। एक प्रोटीन को हम एल्बुमिन, दूसरे को ग्लोबिन, तीसरे को फाइब्रिनोजेन और चौथे को प्रोथ्रोम्बिन कहते हैं। ये पूरे 7% होते हैं और इसका काम होता है blood को क्लोटिंग करना, यानी कि blood को जमाने में सहायता करता है। उसके बाद हमने जाना कि जो नस है, नसों में रक्त क्यों नहीं जमता है, तो हिपेरिन नाम का जो वर्णक होता है या रंजक होता है, उसके कारण रक्त जो है नहीं जमता है नस में। जबकि रक्त को थक्का बनाने वाले विटामिन जो है बाहरी परत पे आने के बाद तो विटामिन के होता है, और प्लाज्मा का रंग पीला किसके कारण, तो वह बिलीरुबिन लवक के कारण। और ये पीला रंग कहाँ पर, बिलीरुबिन कहाँ बनता है, तो लीवर में बनता है। उसके बाद हमने जाना कि इसका कार्य क्या होता है, तो प्लाज्मा को पूरे शरीर में बहाव कराना, रक्त को थक्का जमाने में सहायक होना, रक्त के पीएच मान का नियंत्रण करना या निर्धारण करना, और शरीर के ताप का नियंत्रण करना इसका मुख्य कार्य होता है। उसके बाद हम सब ने जाना रोग, रोग जो कि पीलिया नामक रोग होता है और ये जॉन्डिस वायरस से होगा, और बिलीरुबिन की मात्रा जब लीवर में बढ़ जाता है तब हमारे शरीर में एक रोग होता है, उस रोग को हम पीलिया या जॉन्डिस के नाम से जानते हैं। तो ये था हमारा पूरा। थोड़ी सी बात हमने यहाँ पर रक्त पर किया था। रक्त जो कैसा है, संयोजी ऊतक है। रक्त का पीएच मान 7.4 होता है और ये एक अल्प क्षारीय होता है, जिसे हम अल्केलाइन भी कहते हैं। अल्केलाइन कहने का मतलब ये है कि उसमें जल की मात्रा होता है। रक्त का जो वेट होता है वो शरीर के 7% होता है और इसका आयतन कितना होता है, तो लगभग 5 से 6 लीटर होता है।
तो उम्मीद करेंगे आपको प्लाज्मा सारी पॉइंट समझ में आ गया होगा। अब हम जानेंगे जो रहेगा हमारा कॉर्पोसल्स यानी कि कर्णिका यानी कि कोशिका। तो आप इसको चाहें तो स्क्रीनशॉट करके रख लेंगे, क्योंकि जब हम लोग पढ़ाई करते हैं तो लिखने से ज़्यादा स्क्रीनशॉट करना आसान होता है ना। तो स्क्रीनशॉट तो करेंगे, मगर इसको आप अपने नोट्स में ज़रूर नोट करके रख लेंगे, ताकि आप जब कभी पढ़ेंगे तब ये ध्यान में रहेगा। जितना ज़्यादा आप लिखने का प्रयास करेंगे उतना ज़्यादा आपके दिमाग में वो बैठने का भी प्रयास करेगा, है ना। तो ये आप ज़रूर कर लेंगे।